प्रॉब्लम है कि हम जो स्कूल जाते हैं हमारे यहां का जो एडिया में तरहना से आती हूँ रास्ते में इतना डस्ट है कि हम सुबह जब घर से आते हैं तो सुटुडेंट बान के आते हैं बट जब हम यहां से वापस जाते हैं तो जैसे हम लेबर होते हैं तो हमारी administration से यही अपील की जाती है कि हमें जल से जल जो है एक tanker पानी मतलब सुबह जब हम आते हैं तो सबसे पहले रोड को पानी दिया जाए और शाम को जब हम जाते हैं और हमारे लिए एक बस होनी चाहिए क्योंकि हम जब सुबह स्कूल आते हैं तो मतलब हम अची तरह से आते हैं जब यहां से जाते हैं तो पता ही नी चालता है हमें स्कूल पे भी यही बोलते रहते हैं कि आप कैसे आते हो यह क्या प्रॉबलम है तो हमारी administration तासिलदार सरसे यही request की जाती है मतलब मेरे भायू से तो मुझसे भी की हम हर ले जल से जल, यहां पर गाड़ी दी जाए और सुबह जब हम आते हैं तो रोड को पारी दिया जाये और शाम को जब हम झाल जाते तब भी तो हमारी यही इन से ही सबसे पहले उयूप साब निसार साब और हमारे सर यहां पर खड़े हैं में इनका बहुत ज्याद स्टील हो कितना इस तो लगबक तीनाट तक वो गड़ ऐसी उचलती रहे हुच उचलती जाते है हुआ में और जो फिर हमारे जो है यूनि फार्म पहन के डेली देली दोनी पड़ती है और दूसरा मसला हमारा हम चाहते हैं एक त्रिगाम से गाड़ी खड़ी के लिए बचूं के लिए रखा जाय और एक कावना से गाड़ी ताकि जिसमें में अगनारी सारे बचे इसमें आ जाएंगे इनको दूर पढ़ता है ये सुबह बुजला से बच्चा निकलता है साथ बजे शुरू होता है घर से निकलना और ये दस बजे खड़ी पहुँचता है चार बजे इसको छुटी हो जाती है खड़ी हाज केंट्री में और ये रात को आठ बजे घर पहुँचता है इसको बड़ी मुश्किला आता है इसके लिए अगर गाड़ी ये पढ़ेगा बुन्दोबस्त होगा ताकि हमारे तासिल खड़ी के भी बच्चे जो आगे पढ़ने में इनका भी बड़ा शोक है इनके भी ये भी बड़े हिरे है लेकिन इनको तायम नहीं मिलता है पढ़ने से लेकिन आज हम आपकी माधियम से कहते हैं अगर इनकी दिमार्डे पूरी नहीं हुई तो नेजनल हाइवे भी हम बांद करने के लिए तायार है